नमस्कार, मैं अंशिकी जड़िया और एक बार फिर स्वागत है आपका अमर उजाला की आज की इस वीडियो में, जहां हम आपको देते हैं बॉलीवुड जगत की पांच बड़ी खबरों की जानकारी। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो। जाह्नवी कपूर इस वक्त अपनी आने वाली स्पाई थ्रिलर फिल्म उलझ को लेकर चर्चा में है। पहली बार जाह्नवी कपूर अभिनेता गुलशन देवैया के साथ स्क्रीन शेयर करती नजर आने वाली हैं। हाल ही में मूवी का ट्रेलर रिलीज हुआ था, जिसे लोगों ने भी काफी पसंद किया था। तो वहीं मेकर्स ने सोमवार को पहला गाना शौकन रिलीज किया है, जो अब सोशल मीडिया पर भी खूब ट्रेंड कर रहा है। ऐसे में जाह्नवी कपूर ने मंगलवार को इंस्टाग्राम पर अपनी एक वीडियो भी शेयर करी है, जिसमें वो अपने दोस्त के साथ शौकन गाने पर थिरकती हुई नजर आ रही हैं। जाह्नवी कपूर ने इंस्टाग्राम पर शौकन गाने पर अपनी रील बनाकर पोस्ट किया है, जिसमें उनके डांस मूव्स को उनके फैंस भी काफी पसंद कर रहे हैं। जाह्नवी के वर्क फ्रंट की बात करें तो उलझ 2 अगस्त को सिनेमाघरों में रिलीज होगी, जिसमें आदिल हुसैन, मियांग चैंग, राजेश तेलंग, राजेंद्र गुप्ता और जितेंद्र जोशी भी नजर आने वाले हैं। बॉलीवुड के newly wed couple Sonakshi Sinha और ज़हीर इकबाल की शादी बड़े ही सिंपल और सादगी भरे स्टाइल से हुई थी। कपल ने रजिस्टर्ड मैरिज कर एक दूसरे के साथ अपनी जिंदगी की नई शुरुआत की। सोनाक्षी सिन्हा और ज़हीर इकबाल की शादी पर सोशल मीडिया दो हिस्सों में बटा था। किसी ने इस इंटरफेथ मैरिज को सपोर्ट किया था तो किसी ने उनके खिलाफ बातचीत की थी। तो वहीं ये शादी इनके पारिवारिक मतभेद को भी लेकर सुर्खियां बटोरती दिखी। बता दें कि लंबे समय तक एक दूसरे को डेट करने के बाद सोनाक्षी सिन्हा ने ज़हीर इकबाल के साथ शादी की। कपल ने तेईस जून को शादी की थी। अब जब इनकी मैरिज को एक महीना हो चुका है तो सोनाक्षी ने वन मंथ एनिवर्सरी की कुछ तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर शेयर करी हैं। इसके साथ ही उन्होंने पति ज़हीर के लिए एक बार फिर अपने प्यार का इजहार किया है। दबंग एक्ट्रेस ने तस्वीरों को शेयर करने के साथ ही उस जगह के महत्व के बारे में भी बताया है जहां कपल ने वन मंथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट किया। टी सीरीज के सहमालिक कृष्ण कुमार की बेटी 21 वर्षीय Tisha Kumar का आकस्मिक निधन हो चुका है। भूषण कुमार की चचेरी बहन तिशा लंबे समय से कैंसर से जूझ रही थी और उनका जर्मनी में इलाज चल रहा था, जहां उन्होंने अंतिम सांस ली। सोमवार को मुंबई के विले पार्ले में उनका अंतिम संस्कार किया गया। तिशा के अंतिम संस्कार में रितेश देशमुख, साई मंजरेकर, फराह खान, साजिद खान शामिल हुए। इसके अलावा नाडियाडवाला परिवार के सदस्य और अन्य हस्तियां भी तिशा की प्रार्थना सभा में शामिल हुई थी। तिशा की प्रार्थना सभा का एक दिल दहला देने वाला वीडियो अब ऑनलाइन सामने आया है, जिसमें गायक सोनू निगम बिलख कर रोते हुए देखे जा सकते हैं। बता दें कि गायक सिद्धार्थ कुमार मोहन के रिकॉर्ड किए गए वीडियो में सोनू निगम कृष्ण के पास जाते हैं और उन्हें पकड़कर रोने लगते हैं। कृष्ण सोनू को सांत्वना देते हुए दिखाई दे रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार प्रार्थना सभा में मौजूद लोगों ने इस दृश्य को बहुत ही भावुक बताया है, क्योंकि सोनू इस दौरान बहुत ही दुखी नजर आए। सोनू को भावुक होते देख उनके प्रशंसक हैरान रह गए, क्योंकि गायक आमतौर पर शांत ही दिखाई देते हैं।
रवीना टंडन इन दिनों अपने बच्चों के साथ इटली में वेकेशन एंजॉय कर रही हैं। इसी बीच उनकी बेटी राशा भी वेकेशन से कई सारे फोटोज और वीडियो शेयर करती नजर आ रही हैं, जिसमें उनके बोल्ड अवतार को भी देखा जा सकता है। इन तस्वीरों में राशा व्हाइट कलर की शॉर्ट ड्रेस में समुद्र किनारे खड़े होकर पोज देती नजर आ रही हैं। राशा के इस किलर लुक पर फैंस अपना दिल हार बैठे हैं। उन्होंने जो तस्वीरें शेयर की हैं वो उनके पूरे वेकेशन की एक झलक देता नजर आ रहा है। इनमें से कुछ तस्वीर वहां के स्ट्रीट व्यू की है, जबकि कुछ अन्य फोटोज में वो पानी में स्विमिंग करती और उसका लुत्फ उठाती नजर आ रही हैं। फोटोज में राशा नेचर का मजा लेते हुए सनबाथ भी करती दिख रही हैं। उनकी ड्रेस के साथ सफेद कलर का चश्मा उनकी खूबसूरती पर चार चांद लगा रहा है। बता दें कि ये फोटो सामने आते ही सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से छा चुकी हैं। फिल्मी दुनिया के लोकप्रिय सिंगर और कंपोजर हिमेश रेशमिया की आवाज का जादू फैंस के सिर चढ़कर बोलता है। गायकी से अलग हिमेश रेशमिया ने अभिनय की दुनिया में भी किस्मत आजमाई है। वो एक्टर और प्रोड्यूसर भी है। हाल ही में 23 जुलाई को हिमेश ने अपना इक्यावनवां जन्मदिन सेलिब्रेट किया। इस खास अवसर पर उन्होंने फैंस को तोहफा देते हुए अपनी नई फिल्म का ऐलान भी किया है। हिमेश अपनी नई फिल्म लेकर आ रहे हैं। आपको बता दें कि उन्होंने अपने जन्मदिन के मौके पर उसका ऐलान सोशल मीडिया पर किया है। इस फिल्म का नाम है जानम तेरी कसम। इसे हिमेश प्रोड्यूस कर रहे हैं। वो इस फिल्म का निर्माण राधिका राव और विनय सप्रू के साथ मिलकर कर रहे हैं। फिल्म के ऐलान के साथ साथ इसका टीजर भी जारी कर दिया गया है। बता दें कि हिमेश के फिल्मी करियर की ये दसवीं फिल्म होगी। जानम तेरी कसम एक दर्द भरी लव स्टोरी है। इसमें फ्रेश जोड़ी भी नजर आएगी। इस फिल्म को राधिका राव और विनय सप्रू बनाने जा रहे हैं। हिमेश रेशमिया ने बताया है कि ये फिल्म अगले साल तक रिलीज होगी। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। ऐसी ही बॉलीवुड जगत की खबरों के लिए जुड़े रहिए अमर उजाला के साथ। नमस्कार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।